कि है फ्रेंड्स वैलकम टू माई न्यू वीडियो और स्वागत है आपका मारे चैलेंज्ट ट्रिक इंफो पे तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले की रिक्वेस्ट है अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें तो चली वीडिय की बात अगर आप लोगों का मन बन रहा है 20R से लेके 30R तक की रेंज में फोन खरीदने का तो अभी आप लोगों को करना चाहिए वेट क्योंकि आने वाला है वन प्लस का एक और फ्लेक्शिप मोडल जैसा कि आप लोगों ने अभी तक देखा था कि वन प्लस का नोड चल रहा था जो कि आपका 28R की रेंज में था और 30R की रेंज में था 8GB और 12GB की RAM के साथ इसके अंदर आपको मिल दा था Snapdragon 765 तो अगर मैं बात करता हूँ अब तो आपको इस फोनगे मिले गआ 2 की अगर मैं बात करता हूँ आने वाला 1 यह आंदर मिलेगा आपको डेमेंसीटी 1200 प्लेक्शिप दिवाईस ए является मैं इस फोन की बात करूंगा तो इसके अंदर मिलेगा आपको 6 नैनोमिटर का चिप सैट और 3 गीगाहट्स की क्लोग स्पीड होगी इसकी LPDDR4 रहम या 5 को सपोर्ट करेगा अगर आप इसका कंपेर करेंगे तो स्नैप ड्रैगन 870 से कंपेर करना पड़ेगा लगबग इनका एक वली आएगा आपका यह जो प्रोसेसर आपका 6 नैनोमिटर का प्रोसेसर है जिसका जो सीपी यूओ आए 78 है और अगर मैं इसकी क्लोग स्पीड की बात करूंगा इसकी क्लोग स्पीड आपके 3.0 गीगाहट्स एन्टूटू स्कोर होगा इसका डैमेंसीटी बारा सोगा 6,11,000 के आसपास जबकि डैमेंसीटी एक हजार के आपका पांच लाग के आसपास तो इससे एक लाग उपर होगा आपका बात करते हैं फोन की स्पैसिफिकेशन की तो 48 मेगा पिक्सल का आपको क्वाड केमरा मिलेगा जो की काफी अच्छा केमरा होने वाला सोनी एमेक सेंसर के साथ और डिस्प्ले होगी आपके इसकी 90 हेट से फरेशेट वाली डिस्प्ले मिलेगी आपको बैटरी अगर मैं बात बात करते हैं अब इस फोन की कंपेरिजन की नोड से तो नोड आपका जिसे आठाइस जार की रेंज में ता अठीवी रेम में में यह आपका 25,000 की रेंज में आ सकता है जो कि ओप एफ उनिस प्रो प्लस की कॉम्प्टिशन में यह उता रहा है तो देखते हैं इसका कि परफॉर्मेंस कैसा रहता है मार्केट वाइज जहां तक अगर मैं बात करूंग तो यह आपको देखने को मिल सकता है रियल्मी के एक फोन में जीटी जिसका नाम है इस प्राइज में इसका सीधा कॉम्प्टिशन आपका वीवो ओपो और एमाई से हो सकता है रियल्मी में अभी जीटी आने वाला है तो अभी उसका उसकी बात नहीं कर वेंगा 8GB वाला जो वेरियंट है वो 25 या 26 का हो सकता है और जो 12GB वाला वेरियंट है आपका वो 30,000 के असपास हो सकता है नेक्स्ट मद इसकी सेल होगी वहां आपको पता चली जाएगा अपरेलियमे में